अरे भाई, जब आप वीडियो में अच्छे से खुद नहीं दिख रहे हो और उसके बावजूद कह रहे हो कि भैया मैं आपको यहाँ पर आया हूँ और मैं आपको ये चीज़ दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बहुत बेसिक चीज़ों पर बात करने वाला हूँ जो कि हर क्रिएटर के साथ होता है और हर एक यूट्यूबर के साथ होता है। स्टार्टिंग में सबको ये कंफ्यूजन सताती है कि यार पहला वीडियो हम शूट कैसे करें। जी हाँ, तो दोस्तों आपको अपना एग्जांपल दे देता हूँ कि मैं जब वीडियो क्रिएट करने का सोच रहा था, यानी कि यूट्यूब पर जब फर्स्ट टाइम आया था और वीडियो बनाने के लिए जो है पहले टाइम बैठा, तो हमें लगा कि यार पहले ऐसी वीडियो शूट नहीं करें, क्योंकि अगर ऐसे ही वीडियो शूट कर देंगे तो यार वीडियो में कुछ खास बात नहीं रहेगी। इसके लिए मैं जो है अपने वीडियो के लिए जो है अच्छे से प्लानिंग किया, उसके बाद फिर जो है हम अपने वीडियो को शूट किए। और ऐसे नहीं कि शूट कर लिया यार, सीधा प्लानिंग किया उसके बाद हाँ मैंने सोच लिया कि इस वीडियो को हमें बनाना है और डायरेक्ट हम कैमरा चालू करके जो है कैमरे के सामने बैठकर बोलना स्टार्ट कर दिए। बिल्कुल ऐसा नहीं है। उसके पीछे जो है कई चीज़ों को जो है हमने सीखा और उसके बाद फिर जाकर हम वीडियो क्रिएट किए। अगर आप जो है बिना प्लानिंग के जो है फर्स्ट वीडियो शूट करेंगे तो आपका वीडियो जाहिर सी बात है कि वो काफ़ी बेस्ट निकल के नहीं आएगा, क्योंकि आप जो है अपने वीडियो को लेकर जो है ज़्यादा सीरियस नहीं हुए हैं, बस अपना कैमरा चालू कर दिया और उसके बाद जो है अपना वीडियो शूट करके जो है रेडी कर लिए, तो आपकी वीडियो में कुछ खास बात नहीं रहेगी। और जब आप अपने वीडियो को देखेंगे और स्टार्टिंग में तो कई कई लोगों को ऐसा भी होता है कि वो सोचते हैं उनका वीडियो कैसे भी शूट हो जाता है, तो वो सोचते हैं कि यार हमारा वीडियो काफ़ी अच्छा है। वो यही गलतियां कर देते हैं कि यार वो ये सोचने लगते हैं कि यार ये हमारी वीडियो काफ़ी अच्छी है, लेकिन अपने वीडियो को जो है गहराइयों से नहीं देखते हैं। अपने वीडियो में जो थोड़े बहुत गलतियां होती हैं, छोटी मोटी गलतियां, उनको नहीं देखते हैं। और मैं आपको बता दूं कि छोटी मोटी गलतियां, वो छोटी मोटी गलतियां आपकी नज़र में होती हैं, हमारी नज़र में होती हैं, लेकिन वो ऑडियंस के नज़र में काफ़ी बड़ी गलतियां होती हैं, जिनको हम अगर सुधार लें तो हंड्रेड परसेंट यार हमारी वीडियो का चलने का चांस काफ़ी बढ़ जाता है और लोग हमारे वीडियो में जो है अपना आ, समय देने लगते हैं और वीडियो को समझने की कोशिश भी करते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप फर्स्ट वीडियो बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लीजिएगा और चैनल पर अभी तक नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरा नाम है अभिषेक और चलिए शुरू करते हैं। स्टार्टिंग में बहुत सारे क्रिएटर जो है ये गलतियां करते ही करते हैं जो कि नहीं करना चाहिए। सबसे पहले वो यूट्यूब पर जो है अपना चैनल क्रिएट कर लेते हैं। चैनल क्रिएट करने के बाद जो है और टॉपिक भी फाइंड नहीं करते हैं और चैनल कैटेगरी भी सिलेक्ट नहीं करते हैं। और इसके बावजूद वो क्या करते हैं कि उनके मन में जो आता है वो वीडियो बनाकर जो है अपलोड कर देते हैं, जो बिल्कुल नहीं करना चाहिए यार, ये बहुत गलत है और आप इस तरह से जो है अपने चैनल को चला बिल्कुल नहीं सकते हैं। और इसी के साथ साथ जो है वो वीडियो के लिए जो है स्क्रिप्टिंग नहीं करते हैं, जो कि स्क्रिप्टिंग करना चाहिए यार। अगर स्क्रिप्टिंग आप करते हैं वीडियो के लिए तो आपकी वीडियो में हर पॉइंट जो है वो काफ़ी निखर के आने लगेगा और वीडियो में स्क्रिप्ट करने से आपके ऑडियंस को हर पॉइंट जो है समझ पाना बहुत आसान हो जाता है। और मैं आपको यहाँ तक भी बता देता हूँ कि स्टार्टिंग में वो वीडियो बनाने के लिए जो है कोई बैकग्राउंड भी नहीं चुनते हैं और जहाँ तहाँ वो बैठकर जो है वीडियो शूट कर लेते हैं।
और माइक का भी यूज़ नहीं करते हैं, जो कि काफ़ी नॉइज़ आपके वीडियो में आ जाता है और लोग आपके वीडियो को सुनने में बोरिंग सा फील करने लगते हैं। और वीडियो में अच्छे से बोल नहीं पाना, जी हाँ, और वीडियो में अगर आप बोल नहीं पाएंगे तो आप अपने ऑडियंस को हर चीज़ जो है अच्छे से समझा नहीं पाएंगे। और इसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं कि ये गलतियां बहुत सारे क्रिएटर कर चुके हैं, जो कि नहीं करना चाहिए। ये तो बिल्कुल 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 गलत बात है यार। और दोस्तों अपना मोबाइल निकाल कर जो है कैमरा ऐसे जगह चालू करते हैं जहां पर अच्छे से रोशनी नहीं होती है, वहां चालू कर करेंगे, कहेंगे हेलो गाइस, हमारे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको ब्लॉग में दिखाने वाले हैं कि मैं यहाँ पर आया हूँ। अरे भाई, जब आप वीडियो में अच्छे से खुद नहीं दिख रहे हो और उसके बावजूद कह रहे हो कि भैया मैं आपको यहाँ पर आया हूँ और मैं आपको ये चीज़ दिखाने वाला हूँ। दोस्तों बात करते हैं फर्स्ट वीडियो कैसे shoot करें जो कि हमारा वीडियो काफ़ी अच्छा जो है शूट हो जाए। तो दोस्तों स्टार्टिंग में हर एक क्रिएटर के साथ फर्स्ट वीडियो बनाने में ये प्रॉब्लम झेलनी ही पड़ती है कि वो वीडियो में अच्छे से बोल नहीं पाते हैं। स्टार्टिंग में फर्स्ट वीडियो अच्छे से शूट भी हो जाएगा आपका और आप जो है स्टार्टिंग में फर्स्ट वीडियो में आप अच्छे से बोल भी पाएंगे। तो दोस्तों फर्स्ट वीडियो शूट करने के लिए जो है आपको क्या करना है कि आपको ऐसा जगह चुनना है जहां पर जो है अच्छे से आपका पीछे का बैकग्राउंड हो और आप वहां पर बैठकर जो है अपना वीडियो शूट कर सकें। तो दोस्तों ये पॉइंट हमेशा याद रखनी है, ये गलती आपको नहीं करनी है। और जब आप अपना मोबाइल फ़ोन से वीडियो शूट करें स्टार्टिंग में फर्स्ट वीडियो, तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को कहीं ऐसे जगह एडजस्ट करके नहीं रखना है जहां से आपका जो है वीडियो शूट हो। अगर दोस्तों इस तरीके से जो है अपना वीडियो शूट करेंगे तो आपके वीडियो का जो है बैलेंस अच्छा नहीं होगा, यानी कि वो सही शेप में नहीं आएगा आपका वीडियो, कहीं ना कहीं ऊपर नीचे, जिससे आपकी वीडियो को कोई देखता है तो आपके वीडियो में काफ़ी अलग सा महसूस होता है, जिससे आपके वीडियो काफ़ी अच्छे देखने में नहीं लगेगा। और दूसरा पॉइंट ये है कि आप जब वीडियो शूट करें तो आपको ये बातें हमेशा याद रखनी है कि आपके वीडियो में अच्छी क्लैरिटी होनी चाहिए और आपको वॉइस को रिकॉर्ड करते समय जो है नॉइज़ आपकी वीडियो में ना आए, ये बात हमेशा ध्यान रखनी है। इसके लिए आपको क्या करना है कि आपको कुछ ऐसे माइक खरीद लेना है, यानी कि जैसे बोया का माइक आप परचेस कर सकते हैं स्टार्टिंग में। इसको अगर आप स्टार्टिंग में परचेस करते हैं तो आपके वीडियो में जो है आपके वॉइस के साथ जो है नॉइज़ कैप्चर नहीं होगा और आपका वीडियो काफ़ी अच्छे से शूट भी हो जाएगा। जैसे कि माइक यूज ना करके आप मोबाइल का माइक डायरेक्टली यूज करते हैं, जिससे आपकी वीडियो में वॉइस के साथ जो है काफ़ी नॉइज़ कैप्चर हो जाता है और इससे जो है आपकी वीडियो का क्लियरिटी क्वालिटी वो सब घट जाती है भाई। वीडियो में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वॉइस, अगर वॉइस क्लियर है तो सब क्लियर है भाई। ज़्यादातर लोग इस ज़माने में एयरफोन का यूज़ करते हैं और एयरफोन लगाकर जो है वीडियो को देखते हैं। रही बात फर्स्ट वीडियो शूट करने पर अच्छे से बोल नहीं पाते हैं, जी हाँ, इसके लिए मैं आपको कुछ ऐसा ट्रिक बता देता हूं जिसका यूज़ करके आप वीडियो में काफ़ी अच्छे से बोल पाएंगे और आपका वीडियो काफ़ी अच्छे से बनकर रेडी हो जाए। आपको फर्स्ट वीडियो कुछ ऐसा चूज करना है जिसमें आपको अच्छा नॉलेज हो, और आप उस चीज़ों को अच्छे से लोगों के बीच जो है एक्सप्लेन कर सकते हैं, जिससे आप उस जानकारी को देते समय आप वीडियो में हिचकिचाएंगे नहीं और आपको उस वीडियो के लिए जो है पॉइंट बाय पॉइंट आप स्क्रिप्टिंग कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि वर्ड टू वर्ड लिखना तो आप वो भी कर सकते हैं, जिससे आप वीडियो में जब बैठेंगे पॉइंट बाय पॉइंट आप जो है वीडियो में अपने बताते चले जाएंगे और आप भूलेंगे भी नहीं। अगर रही बात वीडियो में अच्छे से बोल नहीं पाना, तो अब मैं आपको बता देता हूं कि जब आप कैमरे पर बैठें, अपना कैमरा स्टार्ट करें, तो आपको क्या करना है कि आपको स्क्रिप्ट देखना है, स्क्रिप्ट को समझना है और स्क्रिप्ट को समझकर और आपको कैमरे के सामने कुछ ऐसा व्यवहार करना है कि जैसे कि आपकी कैमरे के सामने कोई इंसान खड़ा है और आप जो बातें बोल रहे हो वह इंसान जो है अपने अंदर वो ऑब्जर्व कर रहा है। तो इससे आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा और आप जो है वीडियो में काफ़ी अच्छे से बोल पाएंगे और आपका वीडियो काफ़ी अच्छे से बनकर रेडी हो जाएगा। शूट होने के बाद जो है आप अपनी वीडियो को अच्छे से एडिट करें। एडिट करने के बाद जो है अब आपका वीडियो जो है वो रेडी हो गया है अपलोड करने के लिए। I hope friends हमारे वीडियो में आपको काफ़ी हेल्प मिला होगा। आपको अगला वीडियो क्या चाहिए वो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।